हेलो एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कक्षा 8 गणित का अभ्यास 2B को सॉल्व करने वाले हैं। इससे पिछली वीडियो में हमने 2A को सॉल्व कर रखा है। वो वीडियो अगर आप नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो लिंक मैं दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। तो हम लोग 2B को सॉल्व कर रहे हैं आज। देखिए, पहला प्रश्न है, गुणनखंड विधि से निम्नांकित के वर्गमूल ज्ञात कीजिए। गुणनखंड विधि से ज्ञात करना है आपको। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, फर्स्ट देखिए, पहला का पहला क्वेश्चन दिया है सात सात चार चार दिया है ना। इसको आपको गुणनखंड विधि से सॉल्व करना है। गुणनखंड विधि ये वाली विधि ये, ठीक है। अब इसको आप सात सात चार चार लिख लीजिए। अब इसको आप गुणनखंड कीजिए, फैक्टर, ठीक है, इसको कट कीजिए। तो हमेशा दोस्तों आप अभाज्य नंबर से कट कीजिएगा। जैसे में अभाज्य संख्याएं होती हैं, दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, ग्यारह और तेरह और सत्रह, डॉट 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 चलता रहता है ऐसे, ठीक है। अभाज्य संख्याएं जो एक से कटें और अपने आप से कटें, वही संख्याएं अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं, ठीक है ना। तो आपको इसको कट करना है। हमेशा अगर इस नंबर से आप कट करते हैं तो आपका कभी गलत नहीं होगा, ठीक है। देखिए, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम दो से, दो से दो तिहाई छः, फिर उसके बाद दो अट्ठे सोलह, दो सते चौदह, दो दूना चार, फिर दो से दो एकम दो, एक चला गया, दो नवा अठारह, दो तिहाई छः, दो छः के बारह, फिर दो से दो नवा अठारह, दो छः का बारह और दो अट्ठे सोलह, फिर दो से दो चौके आठ, दो अट्ठे सोलह और दो चौके आठ, फिर दो से दो दूना चार, दो चौके आठ, दो एकम सॉरी दो दूना चार, फिर दो से दो एकम दो, दो दूना चार, दो एकम दो, ठीक है। इसे आप देख रहे हैं, ये ग्यारह का स्क्वायर है, ये ग्यारह का वर्ग है, तो ये ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह आएगा और फिर ग्यारह से एक बार ग्यारह, क्योंकि ये स्क्वायर है, ठीक ना। तो और किसी नंबर से नहीं कटेगा, सिर्फ ग्यारह से ही कटेगा ये। तो ग्यारह से काटेंगे तो यहाँ पे ग्यारह आएगा, फिर ग्यारह से एक आ जाएगा, है ना। अब वर्गमूल ज्ञात करने का बात किया है तो आप ये लगा दीजिए रूट, इसको बोलते हैं करड़ी, ठीक है ना। अब इसमें देखिए, जो यहाँ पे नंबर हम लोग जो यहाँ पे गुणनखंड किए हैं, इसी को आप इसमें लिखिए। ये रहा रूट। देखिए दो कितनी बार आया है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार दो आया है, लिख लीजिए दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, एक दो तीन चार पाँच छः। उसके बाद ग्यारह दो बार आया है तो मल्टीप्लाई ग्यारह मल्टीप्लाई ग्यारह, ठीक है। अब वर्गमूल का मतलब होता है जोड़ा बनाना, यानी आपको जोड़ा बनाना है, किसी भी नंबर का जोड़ा बनाना है, ठीक ना। देखिए एक जोड़ा ये बन गया। जोड़ा का मतलब होता है दो संख्याएं एक ही में रहती हैं। एक जोड़ा देखिए ये बन गया, इसका ये जोड़ा बन गया, इसका ये जोड़ा बन गया और इसका ये जोड़ा बन गया, ठीक है। तो कभी भी आप आप रूट में जोड़ा बनाएंगे, ठीक ना। एक जोड़ा बन गया, एक बाहर आ जाएगा, यानी दो। जब दो जोड़ा बना ना तो एक बाहर आ जाएगा गुणे, फिर यहाँ से भी एक दो बाहर आ जाएगा, फिर यहाँ से भी एक दो बाहर आ जाएगा, फिर यहाँ से एक ग्यारह बाहर आ जाएगा, ठीक है, बराबर। अब ये रूट हट जाएगा। रूट का मतलब होता है जोड़ा बनाना, तो हम लोगों ने जोड़ा बना दिया और एक बाहर आ गया तो रूट हट गया। अब इसका आप गुणा कर लीजिए, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ में ग्यारह का गुणा करेंगे तो अट्ठासी आता है, अट्ठासी आपका आंसर होगा, ठीक है। यानी सात हज़ार सात सौ चौवालीस का वर्गमूल अट्ठासी होगा, ठीक है। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, ग्यारह छः छः चार, है ना। अब इसका आपको वर्गमूल निकालना है तो रूट चढ़ा दीजिए, ठीक है ना। अब इसका आप गुणनखंड कीजिए, तो गुणनखंड करेंगे तो ग्यारह ग्यारह छः छः चार आप इसको गुणनखंड करेंगे, ठीक है। तो लास्ट में चार है तो इसका मतलब दो से कटेगा, दो से दो पच्चे दस, फिर दो अट्ठे सोलह, दो तिहाई छः, दो दूना चार, फिर दो से दो दूनी चार, दो नवा अठारह, दो एकम दो, दो छक्के बारह, फिर दो से दो एकम दो, दो चौके आठ, दो पच्चे दस और दो अट्ठे सोलह, फिर दो से दो सते चौदह, दो दूना चार, दो नवा अठारह, ठीक है। अब देखिए अब ये दो से नहीं कटेगा क्योंकि लास्ट में नौ आ गया। देखिए तीन से कटेगा तो तीन का रूल होता है जोड़ने पर कटना चाहिए, तो सात दो नौ और नौ नौ अठारह, तीन से कट जाएगा। तीन से तीन दूना छः और तीन चौके बारह, तीन तिरीके नौ, ठीक है। फिर तीन से कटेगा, तीन से तीन अठे चौबीस और तीन एकम तीन, फिर तीन से कटेगा, तीन दूनी छः, तीन सते इक्कीस, फिर तीन से कटेगा, तीन नवा सत्ताईस और फिर तीन से तीन तिरीके नौ और फिर तीन से तीन एकम तीन, है ना। तो इतना नंबर हमारे सामने आ गया। अब इसी नंबरों को, अब इसी जो यहाँ पे गुणनखंड किए हैं इसी को आप इसमें लिखिए। ये रहा रूट, तो एक दो तीन चार, चार बार दो आया है, लिख लीजिए, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार तीन आया है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। अब जोड़ा बनाइए आप, तो एक जोड़ा ये बन गया, एक जोड़ा ये, एक जोड़ा ये, एक जोड़ा ये, एक जोड़ा ये, ठीक है। अब एक एक ठो बाहर आ जाएगा, तो यहाँ से एक दो बाहर आया, यहाँ से एक दो, यहाँ से एक तीन आया, यहाँ से एक तीन आया और यहाँ से एक तीन आ गया। अब इसका गुणा कर दीजिए आप, दो दूना चार, चार तिहाई बारह, बारह तिहाई छत्तीस और छत्तीस तिहाई एक सौ आठ आएगा। यही आपका आंसर हो जाएगा, यानी ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ का वर्गमूल एक सौ आठ होगा, ठीक है। तो हमने पहला का पहला और दूसरा क्वेश्चन बता दिया, बाकी आप प्रैक्टिस कीजिएगा, अगर नहीं आएगा तो कमेंट में आप बता सकते हैं, मैं अगली वीडियो में इसको बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। देखिए दूसरा नंबर क्या है, गुणनखंड विधि से निम्नांकित के धनात्मक वर्गमूल ज्ञात कीजिए। गुणनखंड विधि से, यानी यही वाला विधि अपनाना है, लेकिन यहाँ पे देखिए अंश भी दे दिया और हर भी दे दिया है, यानी इसका भी वर्गमूल निकालना है, इसका भी वर्गमूल निकालना है। अब ये अंश हर में आंसर आएगा, ठीक है। तो चलिए इसको भी हम लोग करते हैं। तो दूसरा का पहला क्वेश्चन देखिए दिया हुआ है छः सौ पच्चीस बटे में बारह सौ छियानवे है, है ना। अब इसका भी आपको वर्गमूल ज्ञात करना है, इसी विधि से, गुणनखंड विधि इसी को बोलते हैं, ठीक है। देखिए तो इसका वर्गमूल ज्ञात करना है तो पहले आप इसका लगा दीजिए रूट, पहले 625 का इस तरह निकाल लीजिए, फिर बारह सौ छियानवे का निकाल लीजिएगा, ठीक है। देखिए तो सबसे पहले 625 का निकालते हैं। देखिए लास्ट में पाँच है तो ये पाँच से कटेगा, पाँच से पाँच से पाँच एकम पाँच, एक चला गया पाँच दूना दस, पचास पच्चीस, ठीक है। पाँच से पाँच दूना दस और पचास पच्चीस हो गया, फिर पाँच से पचास पच्चीस, फिर पाँच से पाँच एकम पाँच, तो छः सौ पच्चीस तो गुणनखंड हो गया। अब बारह सौ छियानवे कीजिए, तो बारह सौ छियानवे दो से काटिए क्योंकि लास्ट में देखिए छः है। देखिए दोस्तों आपको काटने का रूल पता होना चाहिए, दो का, तीन का, चार का, पाँच का, लगभग दस नंबर तक, ठीक है ना। इसका काटने वाला रूल भी मैं बना दिया हूँ इस वीडियो में, वो लिंक मैं दे दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। आपको काटना आना चाहिए, ठीक है। देखिए तो दो से दो छक्के बारह, दो चौके आठ, दो अट्ठे सोलह, दो से दो तिहाई छः, दो दूना चार, दो चौके आठ, फिर दो से दो एकम दो, दो छक्के बारह, दो दूना चार, फिर दो से दो अट्ठे सोलह, दो एकम दो। अब देखिए ये दो से नहीं कटेगा क्योंकि लास्ट में एक आ गया, तीन से कटेगा, तीन से तीन दूनी छः, तीन सते इक्कीस, फिर तीन से तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन से तीन त्री के नौ, फिर तीन से तीन एकम तीन आ गया, ठीक है। अब देखिए छः सौ पच्चीस के जगह ये लिख लीजिए और बारह सौ छियानवे के जगह ये लिख लीजिए। तो छः सौ पच्चीस का है, पहले ये बनाइए, तो छः सौ पच्चीस के जगह लिखेंगे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच बटे में बारह सौ छियानवे, ये देखिए एक दो तीन चार, चार बार दो लिखिए, हो गया। उसके बाद चार बार तीन, एक दो तीन और चार, हो गया ना। अब आप इसका जोड़ा बनाइए, ठीक है। देखिए एक पाँच का जोड़ा, ये जोड़ा, ठीक है, इसका भी, और ये, ये और ये, ठीक है। अब जो जोड़ा बना है उसको बाहर निकाल दीजिए, तो एक पाँच यहाँ से आ गया और फिर एक पाँच यहाँ से आ गया। अब बटे में एक दो यहाँ से, फिर एक दो यहाँ से, फिर एक तीन यहाँ से, फिर एक तीन यहाँ से। अब इसका गुणा कर दीजिए, तो पचास पच्चीस बटे में दो दूना चार, चार तीन बारह, बारह तीन छत्तीस, देखिए इतना इसका आंसर आ गया, ठीक है ना। यानी 625 बटा बारह सौ छियानवे का वर्गमूल 25 बटा छत्तीस होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं, यानी ऊपर वाले को भी आपको गुणनखंड करना है, नीचे वाले को भी गुणनखंड करना है, और उसके बाद जोड़ा बना करके बाहर निकाल के गुणा कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसको आप कोशिश कीजिएगा लगाने का। देखिए इसको लगाते हैं, देखिए दिया है कि चार सही उनतीस बटा उनचास। देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन, चार सही उनतीस बटा उनचास, है ना। तो इसको पहले आप सॉल्व कीजिए। देखिए इसका, इसका गुणा इसमें होता है, फिर इसमें जोड़ दिया जाता है। यानी उनचास का गुणा हम किसमें करेंगे, चार में, और इस उनतीस को हम लोग जोड़ देंगे। अब बाकी नीचे उनचास तो रहेगा ही, है ना, ये सही बटा में है, ठीक है। तो उनचास का गुणा चार में और फिर इसको जोड़ देंगे, है ना। तो जब इसको जोड़ेंगे तो आपका आंसर आएगा 225 आ जाएगा, ठीक है। और बटे में उनचास रहेगा ही, ठीक है। इसका आपको वर्गमूल निकालना है, है ना। तो उस, फिर वही मेथड, 225 को गुणनखंड कीजिए, उनचास को गुणनखंड कीजिए। तो सबसे पहले पच्चीस, दो सौ पच्चीस को कीजिए गुणनखंड, तो पाँच से कटेगा, पाँच से पाँच चौके बीस और पचास पच्चीस, फिर पाँच से पाँच नौ पैंतालीस, फिर तीन से तीन तिरी के नौ, फिर तीन से तीन एकम तीन हो गया। अब उनचास को कीजिए तो उनचास को करेंगे तो सात से सात सत्ते उनचास और फिर सात एकम सात, ठीक है ना। अब जो जो आया है उसको रख दीजिए। देखिए इस 225 के जगह पर आप इसका गुणनखंड लिखिए। देखिए पाँच गुणे पाँच गुणे तीन गुणे तीन बटे में उनचास का देखिए क्या आया है सात गुणे सात, है ना। अब इसका आप जोड़ा बनाइए, देखिए ये पाँच का जोड़ा बन गया और ये तीन का, फिर ये सात, है ना। तो एक पाँच बाहर आ जाएगा, एक यहाँ से तीन बाहर आ जाएगा और एक सात। अब इसका गुणा कर दीजिए तो पाँच तीन होता है पंद्रह बटे में सात, यही आपका आंसर हो जाएगा। यानी चार सही उनतीस बटा उनचास का वर्गमूल पंद्रह बटा सात आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये आपका हो गया, ठीक है ना। तो उसी तरह देखिए बहुत सारा क्वेश्चन है, आप उसी क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिएगा, लगाइएगा। देखिए एक लास्ट वाला बता दे रहे हैं, भी नंबर। तो भी नंबर आपका क्वेश्चन क्या है, देखिए भी नंबर क्वेश्चन है आपके सामने कि पचहत्तर सही छियालीस बटा उनचास, ठीक है। इसको गुणनखंड करना है तो फिर से वही बताएं हम आपको कि उनचास का मल्टीप्लाई पचहत्तर में करना है और प्लस छियालीस को जोड़ देना है, बटे में नीचे तो उनचास रहेगा ही। अब देखिए, अब देखिए उनचास का गुणा पचहत्तर में करेंगे और छियालीस जोड़ेंगे तो आएगा सैंतीस इक्कीस, बटे में उनचास तो रहेगा ही, ठीक है। अब इसका आप वर्गमूल लगा दीजिए, है ना। अब इसको आप गुणनखंड कीजिए तो सैंतीस इक्कीस को और उनचास को देखिएगा यहाँ पे, तो सैंतीस इक्कीस को गुणनखंड करना है, ठीक है। तो किस नंबर से काटें, देखते हैं तीन से कटेगा कि नहीं। तीन सात दस होता है, दस दो बारह, बारह एक तेरह, नहीं कटेगा। ये किसी नंबर से नहीं कटेगा क्योंकि ये एक अभाज्य संख्या का स्क्वायर होता है, यानी इकसठ का स्क्वायर होता है ये। अब इकसठ किसी से कटता ही नहीं है तो ये किसी नंबर से नहीं कटेगा बिल्कुल। तो इकसठ से आप अगर भाग करेंगे तो इकसठ आएगा, फिर से एक बार इकसठ से भाग कर देंगे तो एक आ जाएगा, यानी इकसठ का ये स्क्वायर है। अब देखिए अब उनचास को आप गुणनखंड कीजिए तो उनचास को अभी तुरंत आपने किया है कि उनचास आया है सात सात, फिर से कर लीजिए सात से सात सत्ते उनचास, सात एकम सात, है ना। अब यहाँ पे गुणनखंड में देखिए सैंतीस इक्कीस के जगह क्या रखेंगे, इकसठ गुणे इकसठ, और बटे में सात गुणे सात, ठीक है। देखिए इसका ये जोड़ा बन गया, इसका ये जोड़ा बन गया, ठीक है। तो एक ठो इकसठ बाहर आ जाएगा, एक ठो सात बाहर आ जाएगा, इसका आंसर यही रहा, है ना। तो इस तरह से आप गुणनखंड विधि से इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। बाकी मैंने दो क्वेश्चन छोड़ दिया है, आप उसको कर लीजिएगा। जब तक आप अपने आप से नहीं करेंगे तब तक आप क्वेश्चनों को बढ़िया तरीके से नहीं लगा सकते हैं, तो आपको खुद से प्रयास करना पड़ेगा, ठीक है। तो वीडियो को बार-बार देखिए और समझने का प्रयास कीजिए। देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दिया है एक बाग में आम के 2304 पेड़ हैं, प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं जितनी की बाग में पंक्तियां हैं। बाग में कुल कितनी पंक्तियां हैं? तो बहुत सारी पंक्तियां हैं बाग में, बहुत सारी पंक्तियां का मतलब क्या होता है, एक लाइन है इस टाइप से ऐसे, है ना। और प्रत्येक पंक्तियां में उतने ही पेड़ हैं जितने की पंक्तियां हैं, यानी जितनी पंक्तियां हैं ना उतने ही उस लाइन में पेड़ भी हैं, समझ रहे हैं। तो इसको क्या करना पड़ेगा आपको, वर्गमूल निकालना पड़ेगा। ऐसे प्रश्नों को वर्गमूल निकालना पड़ता है, ठीक है ना। तो वर्गमूल किसका निकालना है, 2304 का, ठीक है। तो 2304 का आपको वर्गमूल निकालना है, 2304 का ये तो वर्गमूल लगा दीजिए। अब इसका गुणनखंड कीजिए आप, तो गुणनखंड करेंगे तेईस जीरो चार का, तो दो से पहले काटिए, दो एकम दो, फिर दो एकम दो, फिर ये चला गया दो पच्चे दस, दो दूना चार हो गया, फिर दो से दो पच्चे दस, दो सत्ते चौदह, दो छक्के बारह, फिर दो से दो दूना चार हो गया, दो अट्ठे सोलह, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से दो एकम दो, दो चौके आठ, दो चौके आठ, फिर दो से दो सत्ते चौदह, दो दूना चार, फिर दो से दो तिहाई छः, दो छक्के बारह हो जाएगा, फिर दो से दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से दो नौ अठारह, फिर तीन से तीन तिरी के नौ, फिर तीन एकम तीन आया, ठीक है। तो जो गुणनखंड आया उसको आप यहाँ पे लिख दीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ बार दो आया है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। और तीन बार, अरे तीन दो बार आया है, ये रहा। अब इसका जोड़ा बना लीजिए, देखिए दो का ये जोड़ा बन गया, एक ये जोड़ा, एक ये जोड़ा, एक ये जोड़ा और एक ये जोड़ा, तो एक बाहर आ जाएगा दो, फिर यहाँ से दो, फिर यहाँ से दो, फिर यहाँ से दो और एक तीन यहाँ से आ जाएगा, ठीक है। अब इसको गुणा कर लीजिए आप, तो दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस इसका आंसर आ जाएगा। यानी अड़तालीस पंक्तियाँ हैं और अड़तालीस ही पेड़ हैं हर एक पंक्ति में, ठीक ना। अड़तालीस पंक्तियां हैं और अड़तालीस ही हर एक पंक्ति में पेड़ है, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, अड़तालीस, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि प्रश्न आपको समझ में आया होगा। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। देखिए, एक सेना नायक ने अपनी सेना को टोलियों में इस प्रकार विभाजित किया कि प्रत्येक टोली में उतने ही सैनिक थे जितनी की कुल टोलियां थीं। यदि उस सेना में कुल पैंसठ सौ इकसठ सैनिक थे तो प्रत्येक टोलियों में कितने सैनिक थे, ठीक है। तो ये टोटल दे दिया है, टोटल दे दिया है और इस तरह से टोली को बांटा है कि प्रत्येक टोली में उतने ही सैनिक हैं जितने की टोलियां हैं। तो इसमें भी आपको वर्गमूल निकालना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग वर्गमूल निकालते हैं। किसका निकालना है? पैंसठ सौ, पैंसठ सौ इकसठ का ना, पैंसठ सौ इकसठ का। तो यहीं पे निकाल लेते हैं, ठीक है ना, जगह तो है ही। तो फोर नंबर का ये क्वेश्चन है, फोर का पैंसठ सौ इकसठ का निकालना है, पैंसठ सौ इकसठ का वर्गमूल निकालना है। तो आप ऐसे कर सकते हैं इसको। अब इसको आप फैक्टर कीजिए तो पैंसठ सौ इकसठ का आपको फैक्टर करना है। तो ये किससे कटेगा? तो छः पाँच एक ग्यारह, ग्यारह एक बारह, बारह छः अठारह, तीन से कट जाएगा, तीन से ये कट जाएगा। तो तीन से काटिए ज़रा, तीन से तीन दूना छः और तीन एकम तीन, यहाँ पे तीन आठ चौबीस, तीन तीन सत्ते इक्कीस हो गया। फिर देखिए तीन से कटेगा, तीन से तीन सत्ते इक्कीस, तीन दूना छः और तीन नवा सत्ताईस। फिर तीन से तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन चौके बारह और तीन त्रिके नौ। फिर तीन से तीन आठ चौबीस, तीन एकम तीन, फिर तीन से तीन दूनी छः, तीन सत्ते इक्कीस, फिर तीन से तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन से तीन त्रिके नौ, फिर तीन से तीन एकम तीन आ गया, ठीक है। तो ये जितना भी आपके सामने आया है गुणनखंड उसको आप इसमें लिख लीजिए। देखिए पैंसठ सौ इकसठ यहाँ पे लिखे थे, अब इसको यहाँ पे कर लेते हैं। देखिए पैंसठ सौ इकसठ ना, तो पैंसठ सौ इकसठ के जगह पे ये लिखना है, ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ बार तीन आया था तो लिख लिए। अब जोड़ा बनाइए, ये जोड़ा बन गया, ये ये ये, ठीक है। अब जो जोड़ा बना एक एक ठो बाहर निकाल दीजिए, तो यहाँ से तीन एक बाहर आया, यहाँ से तीन, यहाँ से तीन और यहाँ से तीन, तीन तरीके नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी होता है, तो इक्यासी इसका आंसर हो जाएगा। यानी इक्यासी टोलियाँ हैं और इक्यासी टोली में इक्यासी सैनिक हैं। देखिए अगला प्रश्न है पाँच नंबर कि एक सेना नायक अपने जवानों को पंक्तियों में खड़ा करता है, एक खड़ा करके एक वर्ग बनवाता है। बाद में उसे ज्ञात होता है कि साठ जवान शेष रह जाते हैं। यदि उसके पास कुल इक्यासी सौ साठ जवान थे तो बताइए कि प्रत्येक पंक्ति में सेना नायक ने कितने जवान खड़े किए थे। देखिए ये जवानों को खड़ा करके एक वर्ग बनवाता है, एक पंक्ति के हिसाब से। देखिए इस टाइप से बनवा रहा है, ये, ये एक पंक्ति खड़ा कर रहा है, पंक्ति मतलब लाइन होता है, इस टाइप से है ना, खड़ा करके एक वर्ग बनवाता है इस टाइप से। एक वर्ग का मतलब होता है स्क्वायर, इस टाइप से बनवाता है, है ना। फिर उसे मालूम चलता है कि साठ जवान शेष रह जाते हैं, यानी ऐसा जब ये कंडीशन लगाता है, ऐसे जब वर्ग बनवाता है तो साठ, साठ जवान शेष रह जाते हैं और टोटल थे उसके पास कितने, इक्यासी सौ साठ जवान। तो इक्यासी सौ साठ जवान का जब इसमें यो यूज करता है इसको बनवाने में, तो साठ जवान शेष रह जाते हैं, यानी साठ बाहर हो जाते हैं। तो साठ को आप पहले घटा लीजिए, तो घटाएंगे तो जीरो, ये जीरो, एक और आठ, इक्यासी सौ आ जाएगा। यानी इक्यासी सौ से ये वर्ग बना हुआ है, समझ रहे हैं ना। अब पूछ रहा है कि प्रत्येक पंक्ति में सेना नायक ने कितने जवान खड़ा किए थे, समझ रहे हैं। तो प्रत्येक पंक्ति में यानी कि जितने भी ये पंक्ति हैं उतने ही पंक्ति हैं जितने की प्रत्येक पंक्ति में जवान हैं, है ना, ठीक है। तो इसका भी आपको वर्गमूल निकालना पड़ेगा, यानी इक्यासी सौ का आपको वर्गमूल निकालना पड़ेगा, तभी मालूम चलेगा कि कितने जवान खड़े किए थे, ठीक है। तो इक्यासी सौ को भी आप गुणनखंड विधि से जरा निकालिए, इक्यासी सौ दो से काटिए, दो से दो चौके आठ, फिर उसके बाद जीरो दो पच्चे दस जीरो, फिर दो से दो दूना चार जीरो, दो, दो दूना चार, दो पच्चे दस, फिर अब आप पाँच से काट सकते हैं, पाँच से पाँच चौके बीस, जीरो पचास पच्चीस, फिर पाँच से पचवा अठे चालीस, पाँच एकम पाँच, फिर तीन से काटिए, तीन दूना छः, तीन सते इक्कीस, फिर तीन से तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन से तीन तिरी के नौ, फिर तीन से तीन एकम तीन आ गया, ठीक है। अब जो आया आप उसको यहाँ पे लिखिए, क्या क्या आया है ज़रा देख लीजिए। तो दो दो बार आया है, पाँच दो बार आया है, तीन चार बार आया है। तो ये दो दो बार, फिर पाँच दो बार, फिर तीन चार बार, है ना, ये हो गया। अब इसका जोड़ा बना लीजिए, एक जोड़ा ये, एक जोड़ा ये, एक जोड़ा ये, एक जोड़ा ये, ठीक है। अब जो जोड़ा बना उसको एक एक बाहर निकाल लीजिए, ये दो एक बाहर आ जाएगा, एक पाँच बाहर आ जाएगा, एक तीन बाहर आ जाएगा और एक तीन बाहर आ जाएगा। अब इसका गुणा कर लीजिए आप, तो दो पच्चे दस, दस तिहाई तीस और तीस तिहाई नब्बे, यानी नब्बे आंसर आएगा आपका, ठीक है। यानी प्रत्येक पंक्ति में नब्बे जवान खड़े किए हैं इसने, ठीक है ना। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए, बात करते हैं छः नंबर क्वेश्चन क्या था कि वह छः नंबर क्वेश्चन, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे 1890 में गुणा करने पर गुणनफल पूर्ण वर्ग बन जाए। क्या कह रहा है कि गुणा करने पर गुणनफल पूर्ण वर्ग बन जाए, यानी ये जो नंबर हमारे सामने दिया हुआ है ये पूर्ण वर्ग नहीं है, इसमें ऐसा कोई नंबर हमको गुणा करना है जो पूर्ण वर्ग होगा, है ना, यानी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है ये नंबर। तो इसका हम लोग गुणनखंड करते हैं पहले 1890 का छः नंबर क्वेश्चन, ये पाँच था, 1890 का गुणनखंड कीजिए जरा, तो दो से काटिए, दो से दो नवा अठारह, दो चौके आठ, दो पचे दस। अब ये दो से तो कटेगा नहीं, पाँच से काटते हैं, पाँच से पाँच एकम पाँच, ये चला गया चार यहाँ पे, पचवा अठे चालीस, पाँच नवा पैंतालीस, फिर तीन से कटेगा, तीन छक्के अठारह, तीन तरीके नौ, फिर तीन से कटेगा, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, फिर तीन से कटेगा, तीन सते इक्कीस, फिर सात से कटेगा, सात एकम सात, ठीक है। तो इसका गुणनखंड क्या आया ये बताइए पहले आप। 1890, ये आपको पता है कि ये पूर्ण वर्ग नहीं है, ठीक है ना। तो इसका गुणनखंड क्या आया, दो गुणे पाँच गुणे तीन गुणे तीन गुणे सा तीन आया है, गुणे सात आया है, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे अब ध्यान से आप देख रहे होंगे कि पूर्ण वर्ग कब होता है कोई भी संख्या, अगर उसका जोड़ा बनता है, परफेक्ट जोड़ा बनता है, है ना। देखिए दो का जोड़ा नहीं है, पाँच का जोड़ा भी नहीं है, तीन का जोड़ा है, एक और तीन का जोड़ा नहीं है, एक सात का जोड़ा भी नहीं है। यानी इसमें दो का गुणा करना पड़ेगा, एक ठो दो देना पड़ेगा, इसमें भी एक ठो पाँच देना पड़ेगा, इसमें एक ठो तीन देना पड़ेगा और इसमें एक ठो सात देना पड़ेगा, तब इन इस नंबरों का जोड़ा आ पाएगा। तब अगर इस इन सब का मल्टीप्लाई अगर हम लोग गुणा करते हैं तब ये परफेक्ट स्क्वायर यानी कि पूर्ण वर्ग बन सकता है, समझे ना। यानी एक ठो दो का गुणा करना होगा, फिर एक ठो पाँच का, फिर एक ठो तीन का, फिर एक ठो सात का। तो इसको इसको गुणा कर लीजिए, ये कितना नंबर है, तो दो गुणे पाँच गुणे तीन गुणे सात, इसका गुणा कीजिए, दो पच्चे दस, दस तिहाई तीस और तीस सते कितना होता है, दो सौ दस। यानी दो सौ दस का मल्टीप्लाई दो सौ दस का गुणा अगर अठारह सौ नब्बे में आप करेंगे ना तो पूर्ण वर्ग बन जाएगा, समझे ना। पूर्ण वर्ग आखिर कब बनता है, जब अगर हर एक नंबर एक जोड़ा हो, हर एक नंबर का एक जोड़ा हो, समझ रहे हैं बात को ना। तो 210 का गुणा अगर आप इसमें करते हैं, जो भी गुणनफल आएगा वो पूर्ण वर्ग होगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा 210, यानी 210 वह नंबर है जिसका गुणा हम लोग 1890 में करेंगे तो गुणनफल पूर्ण वर्ग बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सात नंबर दिया है कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे चौरानवे सौ आठ में भाग देने पर पूर्ण वर्ग हो जाए, ठीक है। देखिए इसमें गुणा करने के लिए कह रहा था, इसमें भाग देने के लिए कह रहा है, ठीक है। तो इसका भी आप गुणनखंड कीजिए, ये भी इसी की तरह सॉल्व होगा। देखिए तो चौरानवे सौ आठ, चौरानवे सौ आठ ये सात नंबर क्वेश्चन है। चौरानवे सौ आठ का हम लोग फैक्टर करते हैं, दो से दो चौके आठ, दो सत्ते चौदह, जीरो दो चौके आठ, फिर दो से दो दूना चार, ठीक है ना। तो यहाँ पे हो जाएगा दो तिहाई छः, दो पच्चीस दस, दो दूना चार, फिर दो से दो एकम दो, दो एकम दो, दो सत्ते चौदह, दो छः के बारह, फिर दो से दो पच्चे दस, दो अट्ठे सोलह, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से दो दूना चार, दो नवा अठारह, दो चौके आठ, फिर दो से दो एकम दो, दो चौके आठ, दो सत्ते चौदह, फिर तीन से कटेगा तीन चौके बारह, तीन नवा सत्ताईस, फिर सात से कटेगा सात एकम सा, सात सत्ते उनचास हो गया, सात एकम सात हो गया, ठीक है। अब जो इसका फैक्टर आया, जो गुणनखंड आया, उसको आप यहाँ पे लिख लीजिए। तो चौरानवे सौ आठ का क्या गुणनखंड आया है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार दो आया है, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ठीक है। और एक बार तीन आया है और दो बार सात आया है, ठीक है। अब देखिए, अब इसका जरा आप देखिए, ये परफेक्ट स्क्वायर तो नहीं है, ये आपको पता है, क्वेश्चन बोल ही दिया है। तो बोल रहा है क्या हम इसमें भाग दे दें, ठीक ना। देखिए तो इसका ये जोड़ा बन गया, इसका ये जोड़ा बन गया, इसका ये जोड़ा बन गया और इसका जोड़ा बन गया। देखिए दो का जोड़ा बन गया, ये भी दो, ये भी दो, ये भी सात जोड़े में है, लेकिन ये तीन जोड़ा में नहीं है। यानी कि इस तीन को हम हटा दें तो बाकी सब नंबर का जोड़ा बन रहा है, इसका मतलब परफेक्ट स्क्वायर बनेगा, है ना। तो यानी कि हम तीन से इस, इस संख्या को हम डिवाइड कर देते हैं, तीन से इस संख्या को डिवाइड कर देते हैं तो जो आएगा जो आंसर वो आपका पूर्ण वर्ग होगा। यानी चलिए डिवाइड करके देखते हैं, तो चौरानवे सौ आठ का डिवाइड कर देते हैं तीन से, तो तीन तिरी के नौ, तीन एकम तीन, तीन तिरी के नौ और तीन छक्के अट्ठारह, यानी छत्तीस सौ छत्तीस आया ना, तो ये पूर्ण वर्ग है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ये तीन, यानी तीन वह छोटी से छोटी संख्या है जिसको चौरानवे सौ आठ में डिवाइड कर देने पर, भाग दे देने पर भागफल पूर्ण वर्ग बन जाएगा। तो आज हमने अभ्यास 2B को सॉल्व किया। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। और किसी भी अभ्यास के लिए आप ये कमेंट खुला है, आप कमेंट कर सकते हैं। मैं आपका हर एक अभ्यास का वीडियो बनाने का कोशिश करूंगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।